सो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो यहाँ पे फाइनली एक और नया अपडेट आ गया है आपका MIUI 10 के अंदर, जो कि है ग्लोबल क्लोज बीटा का अपडेट है। मैं ये पहले ही बता दे रहा हूँ आपको। और यहाँ पे आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा नौ चार पंद्रह का। तो यहाँ पे ये नया लेटेस्ट बीटा अपडेट है जो भी आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो Redmi Note 5 Pro के लिए है डिवाइस नेम, मॉडल नेम आपको Redmi Note 5 दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे अब इन्होंने जो कोड नेम है, कोड नेम में Redmi Note 5 Global कर दिया है, Pro नहीं करा है अभी तक। अब पता नहीं आगे चल के कब तक ये Pro करेंगे कि भी नहीं करेंगे। तो यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन 9 पे ही आपको देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में आगे आपको बताता हूँ कि क्या-क्या नया फीचर आ जाएगा। काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स आए हैं, तो पूरा देखिएगा और एक दो फीचर्स को रिमूव भी करा है, तो वीडियो पूरी एंड तक देखिएगा। उससे पहले यार प्लीज़ नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसको दबा दीजिए ताकि आप मेरे साथ जुड़ जाएँ। साथ ही साथ वो जो घंटे का आइकन आएगा जब आप सब्सक्राइब बटन दबाओगे तो उसको भी दबा देना ताकि आपको मैं वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। और यहाँ पे मैं बता दूँ ये रिकॉर्डिंग हो रही है Redmi Note 7 Pro से, तो बताना वीडियो क्वालिटी आपको कैसी देखने को मिलती है। मुझे यहाँ पे तो काफ़ी अच्छी लग रही है as compare to Redmi Note 6 Pro भी, और Note 5 Pro के तो कोई मुकाबला नहीं हो, तो घटिया हो गया है अपडेट आने के बाद से, <laughs> तो उस चीज़ को भूल जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे दिखा दूँ कि आपको क्या-क्या नया मिलता है। तो मैंने यहाँ पे नोट डाउन करके रखा है नोट्स के अंदर कि क्या-क्या आपको इस अपडेट में नया देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं सबसे पहली चीज़, after face unlock in lock screen no swipe up needed. तो ये क्या है, अगर आप यहाँ पे फेस अनलॉक यूज़ करते हो, आप यहाँ पे लॉक कर दोगे फ़ोन को, उसके बाद आपको यहाँ पे जो फेस अनलॉक आपका डिटेक्ट करता है यहाँ पे, उसके बाद आपको यहाँ पे छोटा सा स्माइली देखने को मिलता है। और अब स्माइली को यहाँ पे इन्होंने हालांकि रिमूव कर दिया है, आप देख सकते हो स्माइली नहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन आपको नीचे देखने को मिल जाएगा वेरीफाइड फेस डाटा सक्सेसफुली। और यहाँ पे अब आपको आता है कि स्वाइप अप करो तो आपका अनलॉक हो जाएगा। तो इस ऑप्शन के लिए यहाँ पे एक और चीज़ इन्होंने ऐड करी है कि मतलब आप लॉक करोगे, आपने यहाँ पे अपने फेस से अनलॉक करा, फेस को डिटेक्ट करा लिया और डिटेक्ट हो गया। अब आप यहाँ पे सिंपली फिंगरप्रिंट लगाओ और आपका फिंगरप्रिंट से भी अनलॉक हो जाएगा। तो यहाँ पे ये जो नौ चार बारह है उसमें भी आ गया है चेंज लॉक, ऊपर मत देखो वो मैंने एडिट नहीं करा है। तो नौ चार बारह की जो अपडेट है उसमें भी ये आपको देखने को मिल जाता है। नौ पाँच पंद्रह में नहीं, नौ चार बारह से ही ये चीज़ देखने को मिल जाती है। मतलब आप आपका जो फेस अनलॉक है, फिंगरप्रिंट है, दोनों एक साथ वर्क कर रहा है। यही चीज़ हमको अब इसमें भी चाहिए, यानी ऐप अनलॉक के अंदर भी चाहिए, जो कि जल्दी से आ जाए काफ़ी अच्छा है। क्योंकि अगर आप देखोगे, अगर ऐप को आप अनलॉक करोगे तो आपका फेस डेटा वेरीफाई करता है, साथ ही साथ फिंगरप्रिंट एक साथ वेरीफाई नहीं करता है। मैं दिखाता हूँ आपको, देख सकते हो फेस डेटा वेरीफाई कर रहा है। मैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट लगाऊंगा तो नहीं खुलेगा, कुछ देर आपको वेट करना होगा, उसके बाद जो नीचे वाला ऑप्शन है वो चला जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे सिंपली अब इससे अनलॉक कर सकते हो। तो ये चीज़ आगे चल के I think ये देनी चाहिए इनको, जो कि काफ़ी अच्छा हो जाएगा। उसके अलावा बहुत सारे लोगों को अभी तक नहीं पता यार, पाई के अपडेट में आप हॉटस्पॉट और वाईफाई एक साथ यहाँ पे वर्क नहीं करता है। तो इसका भी मैंने एक फिक्स बताया है पिछले वीडियो में, आप जाके उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, देख सकते हो कि किस तरीके से आप वाईफाई और हॉटस्पॉट पाई के MIUI 10 update में आप चला सकते हो। साथ ही साथ अगर आपका कोई भी फ़ोन है उसमें वर्क नहीं करता है वाईफाई और हॉटस्पॉट एक साथ, तो आप उसमें भी वो कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता था, मैंने वीडियो बनाया तो वो लोग कह रहे हैं कि हमारे में पुराना फीचर है, ये कब से पुराना आया हुआ है। लेकिन हाँ यार, पाई के अपडेट में इसको बंद कर दिया है। आगे चल के हो सकता है यहाँ पे आपको दोबारा दे दे, क्योंकि पोको फ़ोन में इसका फिक्स दे दिया है। फिलहाल के लिए जो फिक्स मैंने बताया है वो ही सबसे बेस्ट वर्किंग फिक्स आपको देखने को मिलता है। उसके बाद है एक चीज़ और रिमूव कर दी है, fast charging battery icon colour changes remove. तो ये क्या है, पिछले कुछ अपडेट में आपने ध्यान दिया होगा, जो कि आपका ऊपर बैटरी आइकन है, अगर आप फास्ट चार्जिंग करो तो उसका आइकन का कलर यहाँ पे ब्लू में चेंज हो जाता था। उस चीज़ को अभी इन्होंने यहाँ पे रिमूव कर दिया है। अगर मैं आपको यहाँ पे अपने फास्ट चार्जर से चार्जिंग करके दिखाता हूँ एक मिनट में, तो आपको यहाँ पे आइकन अब देखने को नहीं मिलेगा। सिंपली वैसे ही जैसे ग्रीन कलर का पहले देखने को मिलता था वैसे ही देखने को मिलेगा। यानी मैंने यहाँ पे अभी लगा दिया, आप देख सकते हो फास्ट चार्जिंग भी होने लगेगी अभी, और ये आइकन ग्रीन ही रहेगा। देख सकते हैं फास्ट चार्जिंग में आ गया है, फास्ट चार्जिंग का लोगो भी आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन आइकन ग्रीन रहेगा। तो इस चीज़ को इन्होंने रिमूव कर दिया है। अभी ऐसा क्यों रिमूव करा, क्योंकि काफ़ी अच्छा वहाँ पे लगता था, जो कि आपको चार्जर में डिफ्रेंशिएट करता था कि आपका कौन सा आइकन है, कौन सी चार्जिंग हो रही है। ये काफ़ी अच्छा लगता था। आप बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में आपको कैसा लगता था। अगर आपने अपडेट किया है, आपने देखा है, तो वो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में नीचे जल्दी से मुझे बताओ कि आपको कैसा लगता था। उसके अलावा यहाँ पे अब आपको जो है चार्जिंग एनिमेशन वो तो ऑलरेडी देखने को मिलता है, तो मैं भी यहाँ पे दिखा देता हूँ। देख सकते हो चार्जिंग एनिमेशन भी अभी अच्छा खासा बिना किसी प्रॉब्लम के वर्क कर रहा है, लेकिन ये भी अभी थोड़ा बग है, मतलब हर टाइम पे ये वर्क नहीं करता है। कुछ टाइम जैसे आपने पहली बार लॉक करके अपने फ़ोन को लगाया तभी आपको ये शो करेगा। उसके अलावा आपने अनलॉक कर दिया फ़ोन को, फिर से लॉक कर दिया तो आपको ये शो नहीं होता है जल्दी। देख सकते हो मैं डबल टैप करा, अब यहाँ पे ये शो नहीं होगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हो इसको भी यहाँ पे ये थोड़ा बगी आपको देखने को मिलता है। I hope आगे चल के ये भी सॉल्व हो जाएगा। उसके अलावा अगर आपने हमारा वॉलपेपर अच्छा लगता है आपको तो उसका भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, जाके चेकआउट कर लो। हमारा टेलीग्राम चैनल है वॉलपेपर का, उसमें जाके आप यहाँ पे इसको डाउनलोड कर सकते हो। उसके अलावा मेरा टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लो, जिसमें आपको मिल जाएंगे सारे अपडेट्स सबसे पहले लिंक्स के साथ। उसके अलावा फ़ॉन्ट स्टाइल थोड़ी चेंज हो गई है। यहाँ पे मैंने फ्रंट लिखा है लेकिन फ़ॉन्ट है, तो फ़ॉन्ट की स्टाइल थोड़ी बहुत चेंज यहाँ पे मुझे लगी। एक तो यूज़र्स ने भी मुझे बताया कि फ़ॉन्ट स्टाइल में थोड़ा बहुत चेंजेस यहाँ पे आ गया है, तो मुझे थोड़ी बहुत यहाँ पे लग रही है, ज़्यादा कोई डिफरेंस मुझे यहाँ पे नहीं देखने को मिला, लेकिन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ठीक ठाक आपको यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल देखने को मिल जाएगी, वॉलपेपर आप इजीली यहाँ पे ओपन कर पाओगे, वो भी देखने को मिलता है। मेन फीचर आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा digital wellbeing in now setting. तो ये क्या है, तो digital wellbeing एक एप्लीकेशन आपको एंड्रॉयड में you Android पाई के साथ गूगल ने यहाँ पे दिया था, सभी जो भी गूगल के डिवाइसेस हैं उसमें, और ये चीज़ हमको इसमें नहीं देखने को मिलती थी Xiaomi में। लेकिन अब यहाँ पे धीरे धीरे जितने भी पाई के डिवाइसेस हैं सब में ये रोल आउट कर रहे हैं। ये Xiaomi का अपना digital wellbeing का एक क्लोन एप्लीकेशन है, यानी तो वो डिजिटल Xiaomi अपना ही बनाता है, दूसरे का नहीं लेता है। तो ये उसी तरीके से एप्लीकेशन है।
इसमें क्या है, इसमें आपको सारी डे टू डे एक्टिविटी जितनी भी आपने फ़ोन में करी वो सब चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। यानी आप देख सकते हो स्क्रीन टाइम टुडे आज आपका कितना था, तीन आवर्स मैंने तीन मिनट तक अभी सुबह से फ़ोन इसको चलाया है, आप देख सकते हो ये टुडे का। उसके अलावा आप यहाँ पे स्क्रीन टाइम अलर्ट भी लगा सकते हो। मान लो आपको यहाँ पे अलर्ट लगाना है, स्क्रीन टाइम आप पाँच घंटे से ज़्यादा फ़ोन नहीं चलाना है आपको, तो आप उसको अलर्ट लगा सकते हो कि पाँच घंटे से ज़्यादा आपका स्क्रीन टाइम नहीं चलेगा। देखो स्क्रीन टाइम लिमिट मैंने इसको ऑन कर दिया तो screen time limit for today five hours आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यानी फाइव आवर्स हो जाएगा तो मुझे यहाँ पे ये नोटिफिकेशन देने लगेगा कि आपका स्क्रीन टाइम हो गया है, फ़ोन आप रख दीजिए कृपया करके। तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी रहती है, अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हो, ओवर यूसेज में आ जाते हो, तो इसको भी आपको ट्राई करना चाहिए। उसके अलावा नीचे आपको और दिखाएगा कि ऐप में कौन-कौन से कितना स्क्रीन टाइम आपको यूज़ करा है। तो देख सकते हो यूट्यूब है यार, यूट्यूबर हैं हम तो यूट्यूब ज़्यादा यहाँ पे देखता हूँ मैं। टेलीग्राम बहुत ज़्यादा होता है, व्हाट्सएप तो आप नौ मिनट मैंने सुबह से चलाया है, बहुत कम व्हाट्सएप चलता है। पोगो लॉन्चर जो है हमेशा खुला रहता है। तो ये सब चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो कितना आपको स्क्रीन टाइम कौन देता है। उसके अलावा नीचे आप और स्क्रॉल करोगे तो आपको एक और चीज़ अच्छी देखने को मिल जाएगी कि आज आपने दिन में कितनी बार फ़ोन को अपने अनलॉक करा। तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी मुझे यहाँ पे लगी, क्योंकि मैं नौ बजे सो के उठा तो नौ बजे के बाद आप देख सकते हो मैंने कितनी बार फ़ोन को लॉक करके अनलॉक करा है। ये चीज़ भी मुझे यहाँ पे ये दिखाने लगा है, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पे रहता है। आपको पूरा डे टू डे यूसेज पता चल जाएगा कि एक दिन में आप कितनी बार फ़ोन को अनलॉक करते हो। फिर एक चीज़ काफ़ी अच्छी आती है कि नोटिफिकेशन आपने कितनी बार अभी तक रिसीव करा। तो आज देख सकते हो मैंने तीन सौ अस्सी नोटिफिकेशन रिसीव करे हैं। कौन कौन ऐप से वो देख पाओगे। नोटिफिकेशन बहुत सारे मुझे व्हाट्सएप से ही आते हैं, तो व्हाट्सएप में आपको काफ़ी सारे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। उसके अलावा आप यहाँ पे नो मैनेज भी कर सकते हो नोटिफिकेशन की कौन कौन से ऐप भेजे आपको नोटिफिकेशन, कौन कौन से ऐप नहीं भेजे, क्या आपको करना है क्या नहीं करना चाहिए। ये तो टुडे का हो गया, आप जाके सेवन डेज़ का भी देख सकते हो, यानी सात दिनों में पिछले आपने क्या क्या यूज़ करा वो भी आप देख सकते हो। लास्ट सेवन डेज़ में थ्री ट्वेंटी सेवन टाइम अनलॉक हुआ है, नोटिफिकेशन छः हज़ार इतने टाइम हुए हैं। तो ये सब चीज़ आप अपने फ़ोन में देख पाओगे। लास्ट सेकंड डेज़ का आप टू थ्री आवर्स का नहीं दिखा रहा है, यानी आप लास्ट सेवन देखो, देखो कल का देखोगे तो सेवन आवर्स था, परसों का थर्टीन आवर्स था, eight hours, eight hours, eight hours, five hours. तो इस तरीके से आप यहाँ पे देख पाओगे, पूरा आपको यहाँ पे अलर्ट भी लगा सकते हो। तो काफ़ी अच्छा फीचर यहाँ पे दिया है और मैंने इसको कुछ ज़्यादा ही बड़े में एक्सप्लेन कर दिया, तो उसके लिए देख लो वीडियो अगर अच्छी लगी तो, तो लाइक भी ज़रूर कर देना। उसके अलावा एक नया फीचर आपको और मिल जाता है कि आपको क्लॉक में अब आपको यहाँ पे दो कलर चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी आप यहाँ पे वाइट क्लॉक भी देख सकते हो, साथ ही साथ आपको जो ब्लैक है वो भी अब देखने को मिल जाती है। ब्लैक पहले ही मिलती थी, अब यहाँ पे वाइट भी देखने को मिल गई है। मैंने यहाँ पे इसको ऑटो में सेट कर रखा है, तो ध्यान रखिए ऑटो में ऐसा है कि सुबह के टाइम आपको वाइट दिखाएगा, रात होते होते आपको यहाँ पे ये ब्लैक आ जाएगी। ये चीज़ काफ़ी अच्छी यहाँ पे दी है। और इस टाइप का वॉलपेपर भी देना Xiaomi वाला जो Mi 9 में आया था कि सुबह के टाइम पे आपको सुबह का वॉलपेपर रहता है, लाइव वॉलपेपर है, धीरे धीरे चलते चलते आपके डे के हिसाब से एडजस्ट हो जाता है, रात में रात हो जाती है उस वॉलपेपर में। तो काफ़ी अच्छा वॉलपेपर है, लेकिन वो बिना सिस्टम के वो नहीं चलता है। तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर को आप यहाँ पे आ सकते हो, तो वाइट अगर आपको ऑलवेज़ वाइट रखना है तो आप ऑलवेज़ वाइट रख सकते हो, यानी हर टाइम आपका सिर्फ वाइट रहेगा यहाँ पे क्लॉक। तो वो चीज़ भी यहाँ पे इस अपडेट में नहीं मिल जाती है। मैंने इसको कोई भी APK से अपडेट नहीं कराया, ये बात आपको बता देता हूँ, आपको इस अपडेट में ही देखने को मिलती है। वन हैंड का एनिमेशन इंप्रूव हुआ है। यहाँ पे मैंने एक चीज़ नोटिस करी थी, अगर आप नहीं ध्यान दिया है तो वन हैंड जो है इसका एनिमेशन यहाँ पे इम्प्रूव थोड़ा बहुत करा गया है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मुझे ऐसी लगी कि अगर आप यहाँ पे फुल स्क्रीन डिस्प्ले में हो तो वन हैंड को आप एक्टिवेट नहीं कर सकते फुल स्क्रीन डिस्प्ले की हेल्प से। हालांकि आप क्विक बॉल में ऐड करके ऐड कर सकते हो, बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला, लेकिन यार देखो ऐसा है कि वन अगर हम फुल स्क्रीन डिस्प्ले चला रहे हैं तो आप वन हैंड कैसे यूज़ करेंगे, ये चीज़ भी Xiaomi वालों को ध्यान देनी चाहिए। और I think इस चीज़ को देखा नहीं किसी ने। और आप बताओ आपको क्या लगता है कि ऐसा इसको इम्प्रूव करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए इन लोगों ने, क्योंकि वन अगर आपको वन हैंड डिस्प्ले अब ऑन करनी है तो आपको पहले जाना होगा फुल स्क्रीन डिस्प्ले से थ्री नीचे बटन को ऑन करना होगा, उसके बाद ही आप ऑन कर पाओगे। या अगर आप कोई बॉल यूज़ करते हो, मोस्टली लोग नहीं करते हैं, तो उसकी हेल्प से आप ऑन कर पाओगे। तो वो चीज़ आपको देखने को मिलती है। उसके अलावा यहाँ पे आपको एक वाईफाई प्रो प्रोटेक्शन मिल जाता है। ये क्या है, ये आपकी जो मैक अगर रहता है, मैक एड्रेस जब आप वाईफाई ऑन करते हो तो उसको हर बार यहाँ पे डिफरेंट चेंज करता रहता है, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छा है, फ़ोन को आपके थ्रेट से बचाता है। वो चीज़ आपको इस आ, इसमें नए अपडेट में देखने को मिल जाती है। तो देख सकते हो आप यहाँ पे लिखा हुआ है MIUI automatically turns on Wi-Fi Pro protection function. When the mobile phone scan the VLAN, it will randomly address the MAC address to prevent the Wi-Fi Pro box from stealing user privacy, protecting the mobile phone. तो यही चीज़ है, आपका मैक के एड्रेस को चेंज करता है ताकि आपका फ़ोन में कोई भी प्राइवेसी लीक ना हो और प्रोटेक्शन आपकी बनी रहे फ़ोन में। तो ये चीज़ सभी फ़ोन्स को यहाँ पे रोल आउट होना शुरू हो जाएगी इस अपडेट के बाद। हालांकि जो आपको digital wellbeing वाला बताया वो सिर्फ पाई के डिवाइसेस में आएगा और किसी डिवाइसेस में यहाँ पे आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलता है वो फंक्शन। फिलहाल के लिए इस वीडियो में अपडेट में इतना ही आपको देखने को मिल जाता है। टेक्स्ट साइज़ इंप्रूव एक चीज़ मैं यहाँ पे रह गया, वही चीज़ मैं यहाँ पे ढूंढ रहा था कि टेक्स्ट साइज़ में जो आपको यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाती है कि आप इस तरीके से आप देख सकते हो मोर ऑप्टिमाइजेशन भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा एसेसिबिलिटीज़ में, इस तरीके से आपको यहाँ पे ऑन हो जाएगा अगर आपको टेक्स्ट साइज़ डिस्प्ले में और करनी है। तो ये चीज़ एक नई देखने को मिल जाती है कि मोर डिस्प्ले ऑप्शन भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। मतलब एक्सेस हो गया, इतना छोटा हो गया। फिर आप एसेसरी और डिस्प्ले साइज़ में जाओगे, यहाँ पे आपको एक और दिखा देगा कि मोर ऑप्शन और भी है आपको यहाँ पे डिस्प्ले साइज़ चेंज करने का, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पे लगा। और ये हिडन है I think, क्योंकि जब तक आप डबल एक्सएल में नहीं जाओगे तब तक आपको ये ऑप्शन नहीं दिखाता है। उसके अलावा जिस हिसाब से आपको सेट करना है आप उस हिसाब से यहाँ पे अपने फ़ोन के हिसाब से आप सेट कर सकते हो टेक्स्ट साइज़ को अपने फ़ोन के अंदर। फ़िलहाल के लिए बस वीडियो में इतना ही है। और अगर आपने देखनी है कि वाईफाई हॉटस्पॉट एक साथ कैसे चलाते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में या आई बटन में दे दूंगा। साथ ही साथ अगर आपको इस रोम को अपडेट करना है यानी 9.4.15 में जाना है तो उसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके लिए आपको TWRP recovery अपने फ़ोन में होनी चाहिए। सिंपली आपको फाइल को सेलेक्ट करके फ्लैश कर देना है, कोई भी डेटा वेटा आपका फॉर्मेट नहीं होगा, फ़ोन जैसा है वैसा ही रहेगा। काफ़ी स्मूथ रनिंग है, बैटरी भी ठीक ठाक है, चार्जिंग अभी भी फ़िलहाल स्लो ही यहाँ पे रहती है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ। मिलता हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।